हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, Exam से कुछ घंटे पहले हमें क्या स्टडी करना चाहिए, किस टॉपिक को पढ़ना चाहिए, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे MA History MHI-01 के बारे में। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि दिसंबर 2023 का Exam स्टार्ट हो चुका है और आज आपका 7 दिसंबर है। अभी से कुछ घंटे बाद MHI-01 का Exam, तो अभी हम क्या पढ़ सकते हैं, क्या नहीं पढ़ सकते। और एज ए स्टूडेंट कई बार हमें कन्फ्यूज़न होता है कि यार ये वाला टॉपिक ना मैंने सही से पढ़ा नहीं, कहीं यही वाला टॉपिक ना आ जाए। और होता भी यही है, जिस टॉपिक को आप पढ़ के नहीं जाओगे वही टॉपिक आता है। किसी ने नया वीडियो डाला और आपने उस वीडियो को नहीं देखा और पता चले ये लास्ट में कि यार इसी वीडियो में से क्वेश्चन आ गए, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो हम क्या पढ़ के जाएँ जिससे हमारा पेपर अच्छा जाए, वही क्वेश्चन आए जो हम पढ़ कर जा रहे हैं। तो इन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं और डिटेल में समझते हैं। देखो, सबसे पहले मैं बताऊं तो IGNOU के अंदर में Exam देना इजी होता है। कुछ चीज़, कुछ चीज़ों को आपको याद रखना होता है, कुछ चीज़ों की आपको प्रैक्टिस करनी होती है, रिवीजन करना होता है, जिसके बाद आपका IGNOU का Exam बहुत ईजी हो जाता है और नंबर लाना आसान। ईजी क्यों होता है? क्योंकि IGNOU के अंदर में जो क्वेश्चंस के पैटर्न है वो ऑलमोस्ट सेम है, काफ़ी सालों से चेंज नहीं किया गया है। क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो सिमिलर रहते हैं पिछले सालों के मुकाबले, ठीक है, ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया जाता है। अगर आप सीबीएसई का लेके चलोगे ना ट्वेल्थ क्लास के अंदर में, तो वहाँ पे पूरी पूरी वैल्यू चेंज कर दी जाती है, पूरा पूरा क्वेश्चन का मतलब चेंज कर दिया जाता है, ठीक है, जबकि उनका छोटा सिलेबस है फिर भी। पर अगर आप देखोगे MA History का सिलेबस बहुत ह्यूज है, बट लिमिटेड क्वेश्चन हर बार पुट किया जाता है, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं लाए जाते हैं, अलग अलग क्वेश्चन नहीं लाए जाते हैं, लिमिटेड क्वेश्चन के साथ में ही Exam क्वेश्चन पेपर को तैयार किया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है और सबसे प्लस पॉइंट के तौर पे इसी को हम देखते हैं। अगर हम MHI-01 के बारे में बात करें तो इस बुक में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा प्राचीन और मध्ययुगीन समाज के। प्राचीन समाज से मध्ययुगीन समाज की ओर क्या परिवर्तन हुआ, क्या विकास का दर रहा, किस तरह से परिवर्तन को हम देखते हैं, किस तरह से विकास को हम देखते हैं प्राचीन से मध्ययुगीन समाज की ओर, आरंभिक मानव से आधुनिक मानव की ओर क्या परिवर्तन रहा, उसका समाज में क्या परिवर्तन आया, इसके बारे में आप इस बुक पढ़ते हो, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे देखो, आप सबसे पहले तो आप समझ में आ गया आपको कि IGNOU के अंदर में जो Exam होता है वो ज़्यादा टफ नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है, पैटर्न सेम है। तो अब पैटर्न सेम है, पैटर्न है क्या आपको पता कैसे चलेगा, तो आपको उसके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करना था। अब उतना टाइम है नहीं कि मैं बोलूँ कि जाओ उसको स्टडी कर लो, बट यहाँ पे एक चीज़ आप ये कर सकते हो, The E Nub के ऊपर में ऑलरेडी मैंने बहुत सारी वीडियोज़ बना रखी हैं जिसमें आपके लेसन्स की वीडियोज़ भी हैं, लास्ट 5 ईयर क्वेश्चन पेपर की वीडियोस भी हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की, तो सभी तरह के हैं। आपको मैं ये बोलूँगा कि जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस हैं आप उसको स्टडी कर लो, लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस स्टडी कर लो। ज़्यादा बड़ी वीडियोज़ नहीं है।
थोड़े से भगाते हुए उसको स्टडी कर सकते हो, स्पीड तेज करके स्टडी कर सकते हो, जिससे आपको थोड़ा सा ना माइंड में बनता चला जाए। पहला सजेशन ये रहेगा। दूसरा सजेशन यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सजेशन ये रहेगा कि अभी कुछ नया पढ़ने की कोशिश मत करो कि यार मुझे ये टॉपिक पढ़ना है, वो टॉपिक पढ़ना है, ये नहीं पढ़ा मैंने, वो नहीं पढ़ा। उसको अभी दो मिनट के लिए होल्ड करो। सबसे पहले आप क्या करो कि आपने पीछे क्या क्या पढ़ रखा है ना, उसको रिवाइज करो। जो भी आपने टॉपिक पढ़ा है, जहाँ से भी पढ़ा है ना, जिस भी वीडियो से देखा है, एक बार रिवाइज जरूर करो, टाइम दो, थोड़ा सा रिवाइज कर लो, जिससे आपका जो पीछे का बैकग्राउंड है ना वो पूरा सही से बन जाए और आप अच्छे से उसको तैयारी कर सको। ठीक है, समझ में आता है। दूसरी यहाँ पे तीसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे नॉर्मली मैं कहता है कि आप लिखने की प्रैक्टिस करो, बट अब इतना टाइम नहीं है कि आप लिख भी सको, उसको सॉल्व करने की प्रैक्टिस नहीं कर सकते। ठीक है, तो वहाँ पे उसको अवॉइड करते हैं तीसरी चीज़ को। अब आगे बढ़ते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक पूरे बुक के अंदर में इंपॉर्टेंट है जिसको हमें स्पेशली पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो अगर आप पूरे बुक को अगर समराइज़ करोगे तो नॉर्मली देखोगे टोटल आपका बुक आठ से नौ यूनिट के अंदर में डिवाइड है। टोटल नौ यूनिट है पूरे बुक के अंदर, खंड एक से लेके खंड नौ तक का आता है। टोटल नौ यूनिट है, ब्लॉक है आपके बुक के अंदर। हर यूनिट के अंदर में, हर यूनिट के अंदर में चार से पाँच लेसन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। टोटल आपका thirty four lesson MHI-01 के अंदर में आता है। अब यहाँ पे थर्टी फोर लेसन्स में से सिर्फ दस क्वेश्चन Exam के अंदर में आएंगे। दस के आठ मान के चलो, दो टिप्पणी वाले कई बार हो जाते हैं, या नौ मान के चलो, और नौ में से सिर्फ आपको पाँच। अब पता कैसे चले भैया कि थर्टी फोर लेसन में से पाँच क्वेश्चन किस लेसन से आने वाले हैं, ये भी एक बड़ा डील है। ठीक है, ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। यहाँ पे मैं बताता हूँ सिंपल सा किस लेसन से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, कौन से यूनिट से बन सकते हैं, आपको स्टडी। देखो सबसे पहले अगर मैं बोलूँ ना आपको स्टडी करने के लिए जाओ तो आप सामंतवाद का जो टॉपिक है ना, सामंतवाद को स्टडी, क्योंकि सामंतवाद है क्या भैया, सामंतवाद को स्टडी करो। यूनिट सिक्स जो आपका आता है, ब्लॉक सिक्स, इसको स्टडी करो। सामंतवाद को अगर आप स्टडी करते हो ब्लॉक सिक्स के अंदर में आपका जो सामंतवाद का चैप्टर, सामंतवाद के चैप्टर के अंदर में टोटल चार चैप्टर आ जाते हैं आपको। सामंतवाद पर विभिन्न दृष्टिकोण, सामंतवाद के रूप संरचनाएं, सामंतवाद के चरण और सामंतवाद का ह्रास। ठीक है, ये चारों चैप्टर को मिलाकर कई बार एक ही क्वेश्चन बनता है। ठीक है, कि सामंतवाद की, कि मतलब सामंतवाद है क्या, इसके विभिन्न चरण को एक्सप्लेन कीजिए, इसका पतन कैसे हुआ, ठीक है, या फिर इसके ऊपर मैं विभिन्न दृष्टिकोण, इस तरह से ना घुमा फिरा के ना एक ही क्वेश्चन बनाकर दिया जाता है कई बार, और कई बार दो तीन चैप्टर को मिलाकर एक क्वेश्चन बनता है, कई बार एक सिंगल चैप्टर में से क्वेश्चन बनकर आता है। तो आपको थोड़ा सा टाइम, एक्स्ट्रा टाइम लेके चलना पड़ेगा सामंतवाद को लेकर। सामंतवाद का टॉपिक मैंने इसलिए पहले बोला क्योंकि अक्सर Exam में ये वाले टॉपिक आते हैं सामंतवाद से रिलेटेड। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सामंतवाद के चरण के बारे में, तो सामंतवाद के दो चरण थे।
ठीक है, सामंतवाद का रूप और संरचना, किस प्रकार से सामंतवाद विकसित हुआ, समाज के अंदर में किस तरह से फैला, इसको आप बताओगे। सामंतवाद का पतन का कारण क्या था, व्यापार और सामंतवाद के हाथ किस तरह से सामंतवाद का पतन हुआ वो आप बताओगे। सामंतवाद को लेकर अलग अलग इतिहासकार जो हैं उनके दृष्टिकोण क्या है, ये भी आपको एक्सप्लेन करना होगा। ठीक है, तो ये चार लेसन आते हैं इसके अंदर में, चारों को थोड़ा थोड़ा टाइम दोगे ना तो आप एक बार पैटर्न समझ जाओगे ना कि अच्छा इसके अंदर में इसी इर्द गिर्द में पूरा घूम रहा है, तो आप इजीली यहाँ पर आंसर दे पाओगे। ठीक है, समझ में आता है। चलिए अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, जो हमारा अगला टॉपिक है, अगले टॉपिक के अंदर में आप क्या स्टडी कर सकते हो। आगे के अगर मैं टॉपिक की बात करूँ कि आगे आपको कौन सा टॉपिक लेके चलना चाहिए, तो आप आ जाओ ब्लॉक नंबर फाइव पे, धर्म, राज्य और समाज के बारे में। यहाँ पर अगर आप देखोगे धर्म, राज्य, समाज ब्लॉक नंबर फाइव, यूनिट नंबर फाइव, अगर ब्लॉक नंबर फाइव के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको पढ़ना है अरब समाज के बारे में, चीन और अरब समाज के बारे में। टोटल चार तीन लेसन आते हैं आपके, परिवर्तित रोमन संसार, अरब संसार और चीन संसार। अब देखो परिवर्तित रोमन संसार में से तो ज़्यादातर क्वेश्चन बनते नहीं है, ठीक है, बट यहाँ पे अगर क्वेश्चन बनकर भी आया ना तो इससे पहले एक और लेसन रोमन संसार का था, जिसके बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि पहले के रोमन संसार के बाद अभी चेंज क्या हुआ रोमन संसार के अंदर में, वो बताइए। एक सिंपल सा क्वेश्चन रहता है, तो उसको आप यहाँ पे देख सकते हो, पांच मिनट देखोगे इनफ है। बाकी दो जो टॉपिक बनते हैं ना आपके अरब संसार और चीन का, वो टॉपिक कई बार पूछा जाता है। पूछा क्या जाएगा अरब संसार के अंदर में, वही इस्लाम का उदय किस प्रकार से हुआ, इस्लाम के उद्देश्य क्या थे, ये सब अलग अलग तरह के क्वेश्चन थे कि किस तरह से अरबों का फैलाव हुआ, तो सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। चीन के अंदर में कन्फ्यूशियसवाद, ठीक है, एक धर्म है या नहीं है, किस तरह से है, एक आइडियोलॉजिकल क्वेश्चन वहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, चीन से रिलेटेड क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो ये दो टॉपिक अरब संसार और चीन वाले टॉपिक यहाँ पे आप स्टडी करके चल सकते हो। ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बढ़ते हैं। अगर मैं आगे बात करूँ तो आपका जो संस्थागत जो ये वाला आपका चैप्टर है, और यहाँ पे हम बात करें अन्य सामाजिक संरचनाओं वाला चैप्टर को तो आप अवॉइड करो, ठीक है। जो अन्य सामाजिक संरचनाओं वाला जो चैप्टर है उसको अवॉइड करना आपको, इसमें ज़्यादा कुछ खास आते नहीं है। इसमें आपको पढ़ने के लिए मिलेगा लैटिन अमेरिका, अफ्रीका और खानाबदोश साम्राज्य के बारे में स्टडी करने के लिए मिलेगा। आपको जाना है unit number, block number, unit number जो भी आपका थर्ड पे जाना है, राज्य और साम्राज्यों के निर्माण के बारे में। राज्य और साम्राज्य का निर्माण हुआ कैसे, यहाँ पे आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। तो इसमें चार चैप्टर आते हैं और चारों चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राज्य और साम्राज्य का निर्माण कैसे हुआ, ये थोड़ा सा सामान्य परिचय, इसमें से कुछ क्वेश्चन नहीं बनता, नॉर्मल सा क्वेश्चन यही आता है, राज्य और साम्राज्य का निर्माण कैसे हुआ, तो एक कॉन्सेप्ट है वो कुछ खास नहीं देखने के लिए मिलता है। बाकी नीचे के जो तीन लेसन है उसमें से क्वेश्चन बनकर आ जाते हैं, फारसी साम्राज्य, प्राचीन यूनान और रोमन साम्राज्य। और फारसी और मतलब प्राचीन यूनान और रोमन की बात करें तो इसमें क्वेश्चन रहता है दास प्रथा का, तो दास प्रथा का क्वेश्चन स्टडी कर लें, दास प्रथा का क्वेश्चन भी आता है, ठीक है। तो प्राचीन यूनान किस तरह से विकसित हुआ, क्या रहा, ठीक है, किस तरह से युद्ध रहा फारसी यू, यूनान के अंदर में, रोमन के अंदर में, तो इन तीनों जो साम्राज्य है ना, तीनों साम्राज्यों को आप यहाँ पे स्टडी करके जरूर जाइएगा, इनमें से क्वेश्चन बनकर आते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
तो अभी तक तो मैंने ये आपको बताया नॉर्मली। अब यहाँ पे आगे अगर मैं बोलूँ तो आप सबसे पहले ना यहाँ पे दो आपको यूनिट दिखेंगे, यूनिट फर्स्ट, ब्लॉक फर्स्ट और ब्लॉक सेकंड। दोनों यूनिट के अंदर में से एक क्वेश्चन कंफर्म होता है कि एक ना एक क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। अगर आप ब्लॉक फर्स्ट की बात करो तो आरंभिक मानव समाज जिसके अंदर में हम बात करते हैं, जो हमारे बुक का भी मतलब ऑलमोस्ट दिखाता है कि आरंभ में मानव समाज किस प्रकार था, यहीं से चैप्टर स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, कि मानव का उद्भव हुआ कैसे, आगे बढ़ा कैसे। तो इस पूरे बुक के अंदर में पांच चैप्टर रहते हैं और पांच के वो चैप्टर ईजी हैं। ईजी क्या है कि एक ही पैटर्न पे चलता है। एक ही पैटर्न क्या, ये आरंभिक मानव समाज था किस प्रकार का, तो आरंभ में मानव के पास ऐसा नहीं था कि ऑप्शन नहीं था कि भैया हमें ललित में जाकर डिनर करना है और रात में वहाँ पे जाकर घूमना है, मुरथल जाना है, वहाँ पे पराठे खाने हैं, ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं था, ठीक है। उनके पास ऑप्शन क्या था कि भैया आप शिकार और संग्रहण के थ्रू ही अपना जीवन व्यापन कर सकते हो। शिकार करने के लिए आपको पाषाण के औजार बनाने पड़ेंगे, पाषाण के जो औजार बनाओगे उसी औजार से आपको शिकार करना है। आरंभ में छोटे जानवरों का शिकार करना स्टार्ट किया, धीरे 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 विकास चयन बढ़ता चला गया और बाद में परिवर्तन का दौर में देखने को मिलता है। पशुपालन, खाना बदोश का जीवन व्यतीत करते हैं, कृषि की ओर अग्रसर होते हैं, फिर स्थायी निवास बनाते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर समाज का निर्माण होता है। तो वो सारा कुछ यहाँ पे एक पैटर्न बेस पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले आप शिकार और संग्रहण के बारे में पढ़ोगे, बहुत बार आपने पढ़ रखा है ऑलरेडी, तो ईजी रहेगा आपको बताना, ठीक है, ईजी रहेगा समझना। पशुपालक खाना बदोशी, किस तरह से पशुपालक और खाना बदोश बने वो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत बार बता रखा है और आपको भी ईजी रहेगा समझना, तो ईजिली कर सकते हो। कृषि की ओर संक्रमण कैसे हुआ, ये भी एक ईजी टॉपिक है, ये बता सकते हो। बाकी नव पाषाण क्रांति, दुनिया पर असर, ये कुछ खास टॉपिक रहते नहीं है। तो स्टार्टिंग के तीन, मतलब एक के बाद एक पैटर्न है कि एक आरंभिक मानव किस तरह से पहले शिकार और संग्रहण करता था, पशुपालन खाना बदोश का जीवन व्यतीत किया, फिर कृषि की ओर कैसे बढ़ा, ये तीन पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन है, एक के बाद एक आते हैं, तो उसको भी आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। समझ में आता है यूनिट फर्स्ट। और अगर यूनिट सेकंड की बात करूं, ब्लॉक सेकंड की बात करूं, जहां पे कांस्य युगीन सभ्यताओं के बारे में पढ़ते हैं, इसके अंदर में टोटल चार लेसन आते हैं। तो अगर चार लेसन को देखोगे तो ये कुछ खास लेसन है नहीं। पहला क्वेश्चन ये दिखने के लिए मिल जाएगा आपको, लेखन और कलात्मक अभिव्यक्ति किस प्रकार से रही, किस प्रकार से लेखन कला का विकास हुआ। ये क्वेश्चन बनकर आया था कि लेखन कला के विकास के बारे में बताइए कि किस तरह से लेखन कला का विकास हुआ। बाकी कुछ खास रहता नहीं है। ये ये भी रहता है कि कांस्य युगीन सभ्यता के अंदर में क्या परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, सामाजिक ढांचे और जो प्राकृतिक परिवेश था किस तरह से था, ये सारा कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, पर कुछ खास नहीं है, इसको हम अवॉइड कर सकते हैं। यूनिट फर्स्ट को, ब्लॉक फर्स्ट को आपको लेके चलना है, ठीक है। तो अभी तक मैंने आपको बताया कि आपका जो ब्लॉक फर्स्ट है आरंभिक मानव समाज, इसको स्टडी करोगे। ब्लॉक थर्ड जो आपका हैगा राज्य और साम्राज्य का निर्माण, इसको स्टडी करोगे, ठीक है।
ब्लॉक फाइव जो आपका आएगा धर्म, राज्य और साम्राज्य, इसको स्टडी करोगे और सामंतवाद स्टडी करोगे। ऑलमोस्ट मैंने चार से पांच टॉपिक बता दिया, इतना भी स्टडी करके चलते हो ना तो एक तीन से चार क्वेश्चन बनना ही बनना है इनमें से। अगर थोड़ा सा और आगे हम बढ़े, एट सेवन नाइन की ओर बढ़े हम, अगर इसको देखें तो यहाँ पे आपका ना जो आपका मध्ययुगीन संसार और व्यापार वाला ये वाला चैप्टर है यूनिट सेवन ब्लॉक सेवन, इसको हम यहाँ पे अवॉइड कर सकते हैं। समुद्री व्यापार से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं इसके अंदर में कि समुद्री व्यापार किस तरह से विस्तार किया, ठीक है, व्यापारिक समुदाय किस प्रकार का था, वाणिज्यिक प्रथाएं किस प्रकार की थी, शिल्प उत्पादन क्षेत्र में क्या था, इस तरह क्वेश्चन रहते हैं। तो कुछ खास क्वेश्चन नहीं है, आ जाता है कई बार बट कुछ खास नहीं, इसको हम अवॉइड कर अवॉइड कर सकते हैं। यहाँ पे जो लास्ट के दो यूनिट है ना, इसको हम स्टडी कर सकते हैं। मध्ययुगीन विश्व में संक्रमण, किस तरीके से मिडाइवल टाइम के अंदर में संक्रमण फैलाना। संक्रमण का मतलब ये नहीं बीमारी की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम कहते हैं विस्तार के बारे में, विकास के बारे में। जैसे विज्ञान और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में क्या विस्तार हुआ, ज्ञान के क्षेत्र में क्या विस्तार हुआ, किस तरह से नॉलेज का पूरा जो विस्तार हुआ उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। धार्मिक संस्थाओं को लेकर जो रिलीजन से रिलेटेड जो संस्थाएं थी अलग अलग तरह की, उसको उसमें कैसे विकास हुआ, ठीक है, विश्व के अंदर में विकास का दर किस प्रकार का था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है मध्ययुगीन विश्व में संक्रमण के लिए। ठीक है, अगर हम चैप्टर यूनिट ब्लॉक नाइन के और बढ़े, यूनिट नाइन के और बढ़े, तो पूर्व आधुनिक संसार, ठीक है, इसके अंदर में आपको जनसंख्या के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा, शहरीकरण के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा, युद्ध कौशल संरचना प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा, नातेदार और परिवार का ढांचे के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा। चार चैप्टर आते हैं, कुछ खास इसके अंदर में भी रहता नहीं है। इसके अंदर में नॉर्मली आपको जनसंख्या से रिलेटेड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि जनसंख्या का इम्पैक्ट किस तरीके से पड़ता है वो बता सकते हो, शहरीकरण किस तरह से विकसित हुआ ये बता सकते हो, और युद्ध कौशल के अंदर में युद्ध के तरीके कौन कौन से हैं, किस किस तरह के युद्ध होते हैं, ये थोड़े से क्वेश्चन बनते हैं। और नातेदारी व्यवस्था, परिवार का ढांचा क्या इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से परिवार बढ़ता है, ये यहाँ पे आप बता सकते हैं। ठीक है, तो ये पूरा आपका MHI-01 का था और आज आपका सात दिसंबर भी है, कुछ घंटे बाद Exam होने वाला है आपका MHI-01 का। तो जो भी Students Exam के लिए अपेयर करने वाले हैं तो मैं उन सबको बोलूँगा ऑल द बेस्ट, सही से Exam करना है, पूरा Exam करके आना है। अगर आपको आ रहा है तो भी पूरा कीजिए, नहीं आ रहा है तो कोशिश कीजिए फिर भी पूरा करके आओ। ठीक है, अब यहाँ पे ये भी बोलोगे सर आ ही नहीं रहा था पूरा क्या करूँ, तो यार फिर भी सोचो हिस्ट्री का है, ये लिख सकते हो, बनाकर लिखो, पूरा करके आओ एटलीस्ट। ठीक है, भले ही नंबर कम आए बट कम से कम पूरा तो करके आओ। अगर आप नंबर से सेटिस्फाई नहीं होगे तो दोबारा से Exam दे देना, कोई दिक्कत नहीं है, बट कम से कम पूरा करके आओ, छोड़ के मत आना, कोई भी क्वेश्चन पूरा करके आना। याद रखना IGNOU के अंदर में एक्स्ट्रा सीट नहीं मिलता है तो एक्स्ट्रा सीट के लिए मत जाना, फटाफट फटाफट अपना टाइम लिमिट में, वर्ड लिमिट के अंदर में फॉलो करना है। और अगर आप पूछोगे पेज में कितना लिख सकते हैं तो चार से पाँच पेज इनफ रहेगा, पाँच से छः पेज इनफ रहेगा, ज़्यादा मत जाइएगा। चार से छः के बीच में आपका आंसर कंप्लीट हो जाना चाहिए, चाहे चार पे ख़त्म करो, साढ़े चार पे ख़त्म करो, पाँच पे ख़त्म करो, साढ़े पाँच पे ख़त्म करो, छः पे ख़त्म करो, इतने पेज के अंदर में ही आपका आंसर कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, समझ में आता है। साथ ही साथ ज़्यादा टॉपिक ज़्यादा इधर से उधर मत भागो कि इसका वीडियो देखना, उसका वीडियो देखना, इसका वीडियो आ गया, उसका वीडियो आ गया, ये सब मत करो। एक जगह स्थिर होकर एक प्रॉपर एक वीडियो देखो जिससे आपके अच्छे नंबर बन सके।
और साथ ही साथ रिवीजन पे थोड़ा सा टाइम दो, ठीक है, जो एक दो घंटे बचे हुए हैं ना उसमें थोड़ा सा रिवीजन करो, पीछे आपने क्या स्टडी कर रखा है, थोड़ा सा रफली टॉपिक्स को देख लो, वीडियोस को देख लो, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को चला लो, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को चला लो, वो आपके लिए यूजफुल रहेगा। तो यहाँ पे वीडियो मैं एंड करता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। और आप सभी स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट आपके Exam के लिए। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, क्वेश्चन को रेज कर सकते हो वीडियो के अंदर में। तो चलिए यहाँ पे मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.